Hello friends, I am Mahi Kashwani. आज मैं आपको बताने वाली हूँ acrylic extension with ombre. Acrylic extension एक Permanent extensions है, ये 45 डेज तक स्टे करता है। तो आज हम कर रहे हैं Acrylic Extension विद, मैं आज आपको इसके साथ Ombre art बताने वाली हूँ। तो Acrylic Extension करने के लिए हमें क्या करना होगा, फर्स्टली हमें नेल प्रिपेयर करना होता है। जब भी हम कोई एक्सटेंशन करते हैं तो हमें नेल को ही प्रिपरेशन करनी होती है। उसके लिए हम फर्स्ट क्या कर रहे हैं, क्यूटिकल को पुश कर रहे हैं। जब भी हम बेसिक प्रिपरेशन होती है, चाहे हम नेचुरल नेल्स पे आर्ट कर रहे हैं या कोई भी एक्सटेंशन कर रहे हैं, तो फर्स्ट हमारा स्टेप होता है हमें क्यूटिकल को पुश करना है एंड then उसको कट करना है। तो फर्स्टली मैं क्यूटिकल को पुश करके कट कर रही हूँ। मेरे इतने क्यूटिकल्स नहीं है, अगर आप पुश करेंगे तो क्यूटिकल्स वाइट वाइट स्किन निकलती है, तो आपको उसको कट करना है। मैं एक्सटेंशन करती रहती हूँ तो क्यूटिकल कट करती रहती हूँ, तो मेरे इतने क्यूटिकल्स नहीं है, लेकिन जैसे ही आप पुश करेंगे तो वहाँ स्किन निकलेगी, तो आपको कटर की हेल्प से, क्यूटिकल कटर की हेल्प से उसको कट करना है।
कट करने के बाद हम हार्ड बफर की हेल्प से बफरिंग करेंगे नेल पर। जब भी हमको एक्सटेंशन करते हैं तो फर्स्टली हमें नेल पर बफरिंग करनी होती है, हमारे नेल्स की शाइन रिमूव करनी होती है। शाइन रिमूव के बाद मैंने क्या किया है, उसको क्लीन कर लिया है। जब हम बफरिंग करते हैं तो डस्ट निकलती है, उसको हमें क्लीन करना होता है। मैंने डस्टिंग ब्रश की हेल्प से क्लीन करके डस्ट को क्लीन कर लिया एंड then अब मैं डिहाइड्रेटर यूज़ कर रही हूँ। डिहाइड्रेटर क्या यूज़ होता है, जो हम शाइन रिमूव करते हैं उस शाइन को वो वापस नहीं आने देता है, ठीक है। Then हम क्या करेंगे, टिप लेंगे। ये सी टाइप टिप होते हैं। जब हम Acrylic Extension करते हैं तो सी टाइप टिप यूज़ होते हैं, तो हमें ये टिप यूज़ करना है। जीरो से नाइन नंबर के टिप होते हैं, इन टिप को हम यूज़ करेंगे, ठीक है। इसको आपको साइज़ चेक करनी होती है कि आपके नेल्स में कौन सा साइज़ सेट हो रहा है। जो भी आपके नेल्स में साइज़ सेट होता है आपको ग्लू की हेल्प से उसको स्टिक कर देना है। ये डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के आते हैं, जीरो से नाइन नंबर आते हैं, तो जो भी साइज़ आपके नेल्स पर फिक्स होती है वो आपको सेट करना है। ये आपको फुल कवर नेल्स नहीं है, ये सी टाइप नेल टिप है। ये पूरे नेल्स पर नहीं लगते हैं, जो हमारा ग्रो पॉइंट होता है उसी नेल टिप, उसी जगह पर ये टिप लगते हैं, जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ अभी आप देखिए। पूरे नेल्स पर नहीं लगेंगे, जो हमारा ग्रो पॉइंट एरिया होता है वहाँ पर ये टिप हमें स्टिक करने होते हैं। आप कोई भी ग्लू की हेल्प से इसको स्टिक कर सकते हैं, ठीक है। ये मैंने स्टिक कर दिया है। अब मैं इसको क्या करूँगी, टिप कटर की हेल्प से हम इसको कट करेंगे। जो टिप कटर होते हैं, आपको नेल कटर की हेल्प से कभी भी एक्सटेंशन वाले टिप कट नहीं करने हैं, टिप कटर की हेल्प से ही कट करने हैं। एंड then हम इसको शेप देंगे। आपको जो भी शेप देना है वो दे सकते हैं। मैं इसको राउंड शेप दे रही हूँ। एंड आपको जो भी शेप देना है, कॉफिन शेप देना है, राउंड देना है, जो भी आपको शेप देना है वो शेप दे सकते हैं।
एंड अगर आप ये मेरी फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर बेसिक टू एडवांस पूरी nailart की क्लासेस स्टार्ट की है, तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, वहाँ से आपको जीरो नॉलेज से पूरा बताया गया है एडवांस तक। तो आप वो मेरी प्रीवियस वीडियो देख के बहुत कुछ सीख सकते हैं। ठीक है, अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो मेरे चैनल पे जाके देखिए, वहाँ पे मैंने बेसिक टू एडवांस पूरी nailart की क्लास स्टार्ट की, ईच एंड एवरी टॉपिक वहाँ पे मैंने कवर किए हुए हैं, तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है, नेक्स्ट आपको किसी पे वीडियो बनानी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ओके, अभी मैंने क्या किया है, इसको शेप देने के बाद जो मैंने टिप लगाए थे उसको मैं बफरिंग की हेल्प से नेचुरल नेल्स में मर्ज किया है। ठीक है, आपको इस तरीके से मर्ज करके जब भी आप कोई भी फाइलिंग करते हैं तो डस्ट निकलती है नेल्स में से, तो उस डस्ट को क्लीन करना ज़रूरी होता है। हम एसीटोन की हेल्प से उसको क्लीन कर सकते हैं, डस्टिंग ब्रश की हेल्प से हम उसको क्लीन कर सकते हैं। अब मैं क्या ले रही हूँ, मोनोमर ले रही हूँ एंड एक्रेलिक पाउडर ले रही हूँ। जब भी हम Acrylic Extension करते हैं तो हमें एक्रेलिक पाउडर की नीड होती है एंड मोनोमर की नीड होती है। दो प्रोडक्ट कंपलसरी है Acrylic Extension के लिए। ये एक्रेलिक पाउडर है एंड इसके साथ मोनोमर है। मैं ब्रश को अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। आपका ब्रश क्लीन होना चाहिए जब भी आप Acrylic Extension कर रहे हैं, ब्रश अच्छे से क्लीन होना चाहिए। ठीक है, मैंने ब्रश को क्लीन कर लिया है। एंड then हमने बफरिंग की थी तो हम वापस डिहाइड्रेटर लगा रहे हैं नेल पर। हमने बफरिंग कर ली है तो हम ओनली नेचुरल नेल्स पर आपको डिहाइड्रेटर लगाना है। एंड डिहाइड्रेटर लगाने के बाद हम प्राइमर लगाएंगे। डिहाइड्रेटर और प्राइमर हमें ओनली नेचुरल नेल्स पर लगाना है। जो हमने आर्टिफिशियल टिप लगाए हैं उन टिप पर हम ना डिहाइड्रेटर लगाएंगे एंड ना प्राइमर लगाएंगे। ठीक है, इतना लगाने के बाद हम एक्रेलिक की एप्लीकेशन करेंगे। एप्लीकेशन कैसे करनी है, फर्स्टली आपको उसको अच्छे से ब्रश को क्लीन करना है, दोनों साइड से मोनोमर में डिप करना है एंड मोनोमर को निकाल देना है एंड एक्रेलिक पाउडर को लेना है एंड then उसकी बीट बनानी है। ठीक है, बीट बनाने के बाद क्या करेंगे, हम नेल्स पर उस बीट को रखेंगे एंड सभी साइड पे स्प्रेड करेंगे। आपको थोड़ा-थोड़ा प्रोडक्ट करके ही लेना है, ऐसा नहीं है एक साथ बहुत सारा प्रोडक्ट ले लिया एंड पूरे नेल्स पर स्प्रेड कर दिया, वो नहीं करना है। आपको थोड़ा-थोड़ा करके ही प्रोडक्ट लेना है एंड then उसको स्प्रेड करना है। ठीक है, ये मैंने फर्स्ट बीट बनाई है एंड पूरा नेल्स पर स्प्रेड कर दिया है। अब मैं सेकंड बीट बनाऊंगी, सेम वही मोनोमर में ब्रश को डिप करूंगी एंड then थोड़ा सा एक्रेलिक पाउडर लूँगी, एक्रेलिक पाउडर से बीट बनाऊंगी एंड then दूसरी बीट रखी। मैंने फर्स्ट बीट के नीचे जो स्प्रेड किया था उसके नीचे सेकंड बीट रखी है एंड then उसको हम स्प्रेड करेंगे। इस तरीके से आपको पूरे नेल्स को कवर करना है एक्रेलिक पाउडर के और मोनोमर की हेल्प से। इस तरीके से पूरा नेल आपको कवर करना है। ऐसे ही आपको सारी बीट बना के, अगर आपका एक दो बीट में हो जाता है पूरा कवर तो आपको थर्ड बीट बनाने की नीड नहीं है। अगर मतलब दो बीट में नहीं होता है तो आप तीसरी बीट भी ले सकते हैं, मोनोमर लेकर ब्रश में एंड एक्रेलिक पाउडर लेकर। इस तरीके से आपको कवर करना है।
एंड then हम क्या, इसको क्योर करने की नीड नहीं होती है। जो हम एक्रेलिक प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं इसको क्योर नहीं करना है, ये एयर ड्राई होता है। तो ये आ, मतलब कुछ ही सेकंड में ये ड्राई हो जाएगा, आपको क्योर करने की नीड बिल्कुल भी नहीं है इसको, ठीक है। इस तरीके से पूरी एप्लीकेशन कर देंगे एंड ब्रश की हेल्प से उसको सब साइड से हम अच्छे से सेट कर देंगे, ठीक है। ये अभी कुछ ही सेकंड में ड्राई हो जाएगा, मैं इसको क्योर नहीं करूँगी। देखिए ये ड्राई हो गया है बिल्कुल सरफेस, मैंने इसको क्योर नहीं किया यूवी एलईडी लैम्प में, ये एयर ड्राई कुछ ही सेकंड में हो जाएगा। अब क्या होगा, अब हमें क्या करना है, हमें हार्ड बफर की हेल्प से बफरिंग करनी है। कभी नेल्स में हमारे हम एप्लीकेशन करते हैं, बम्स आ जाते हैं, कहीं भी कुछ भी होता है, तो हम बफर की हेल्प से, हार्ड बफर की हेल्प से पूरा सरफेस इक्वल कर देंगे उसकी बफरिंग करके। पहले हार्ड बफर से करेंगे एंड then soft buffer से करेंगे। एंड आपको nailart करने में या एक्सटेंशन करने में कुछ भी प्रॉब्लम होती है एंड आज आप एज ए प्रोफेशनली वर्क करना चाहते हैं, आप यूट्यूब से ही बहुत अच्छे से सीख सकते हैं, but as a professionally work करने के लिए आपको सर्टिफिकेट की नीड होती है। एंड कुछ भी आपको मतलब nailart करने में, एक्सटेंशन करने में कुछ भी डाउट होते हैं तो आप मेरी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको basic to advance diploma course होता है, वो क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको ईच एंड एवरी चीज़ सिखाई जाती है, बिल्कुल जीरो से। अगर आपको नेल पेंट लगाना भी नहीं आती है और आफ्टर क्लास आप एज ए प्रोफेशनली वर्क कर सकते हैं, तो आप मेरी फाइव डेज़ की basic to advance diploma class होती है, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको मेरी क्लास ज्वाइन करनी है तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मेंशन है, आप मुझे वहाँ पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं आपको क्लास की सारी डिटेल्स दे दूँगी। बहुत मिनिमम फ़ीस होती है, एज ए प्रोफेशनली आप आफ्टर क्लास वर्क कर पाएंगे। इसमें आपको सर्टिफिकेट भी मिलता है। As a professional nail artist आपको वर्क करना है तो सर्टिफिकेट इट्स कंपलसरी। तो यहाँ से आप मेरी ऑनलाइन क्लासेस सीख भी जाएंगे, आपको सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। यहाँ लाइव क्लासेस होती है, आप यूट्यूब पे देख के मेरे से क्वेश्चन आंसर लाइव नहीं कर सकते, बट मेरी लाइव क्लासेस में आप लाइव मेरे से क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, ठीक है। ये हमने hard buffer and soft buffer से बफरिंग कर दी है। अब हम इसकी डस्ट रिमूव करें। जब जब आप बफरिंग करते हैं तब तब आपको डस्ट रिमूव करनी है, डस्टिंग ब्रश की हेल्प से भी और एसीटोन की हेल्प से भी। बिल्कुल भी डस्ट हमारे नेल्स पर नहीं होना चाहिए, नेल्स बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। देखिए मैंने एप्लीकेशन की है, प्रॉपर क्यूटिकल और साइड वॉल से बहुत अच्छे से एप्लीकेशन करनी है आपको। इस तरीके से आप एप्लीकेशन करेंगे, आपको ज़्यादा बफरिंग की नीड भी नहीं होगी एंड नेल्स भी काफ़ी लास्टिंग करेगा। अब हम क्या करें, बेस कोट अप्लाई कर रहे हैं। हम जब जब जेल पॉलिश अप्लाई करते हैं तब तब हम बेस कोट अप्लाई करते हैं। यहाँ पे आप बेस कोट अप्लाई करेंगे, देन इसके बाद आपको सिक्सटी सेकेंड क्योर करना है इसको। बेस कोट अप्लाई करने के बाद हम इसको सिक्सटी सेकेंड क्योर करेंगे।
इसके बाद मैं आपको Ombre art बताने वाली हूँ। मेरे पास काफ़ी कमेंट थे, मैंने Ombre art बताइए। तो Ombre art सबका करने का डिफरेंट डिफरेंट वे होता है, तो मेरा जो वे है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हमें क्या करना है Ombre art के लिए, आपको पता ही है हम जो भी कोई आर्ट करते हैं तो उसके लिए दो कोट जेल पॉलिश के हमें अप्लाई करने होते हैं। तो मैं फर्स्ट कोट अप्लाई करूँगी, then उसको क्योर करूँगी एंड सेकंड कोट अप्लाई करूँगी एंड then उसको क्योर करूँगी। अगर किसी का लाइट कलर है, आपको उसका डार्क इफेक्ट देना है तो आप तीन कोट भी अप्लाई कर सकते हो। मतलब कंपलसरी नहीं है कि आपको दो कोट ही अप्लाई करने हैं, आप तीन कोट भी कर सकते हो, बट मिनिमम आपको दो कोट करनी ही है, उसी से फिनिशिंग आएगी। फर्स्ट कोट में फिनिशिंग नहीं आती है। ये मैंने दो कोट अप्लाई कर लिए हैं एंड then मैं इसको क्योर कर रही हूँ। अब मैं ओम्ब्रे जो आज करने वाली हूँ वो स्पंज से करने वाली हूँ। ओम्ब्रे ब्रश भी आते हैं एंड आप इस तरीके से स्पंज से भी कर सकते हैं, डिपेंड जिसको जैसे सेट होता है। मुझे स्पंज से ज़्यादा फिनिशिंग मिलती है तो मैं आज आपको स्पंज वाले वे से ओम्ब्रे ऐड करने वाली हूँ। ये मैं प्लकर ले रही हूँ एंड मैं स्पंज ले रही हूँ। आप प्लकर और स्पंज की हेल्प से भी कर सकते हैं एंड डायरेक्ट आप हैंड से स्पंज को भी लेके कर सकते हैं। मैं दोनों ही तरीके से आपको बता दूंगी कि किस तरीके से आप ले सकते हैं। आपको मेन जो बेस कलर रखना है उसके दो कल, कलर कोट आपको अप्लाई करने हैं एंड जिसका भी शेड देना है ओम्ब्रे में, कोई भी शेड आपको देना है वो शेड में पिंक के साथ पर्पल कलर ले रही हूँ। आप जो भी शेड देना है वो शेड आप ले लीजिए। मैंने पर्पल कलर का शेड लिया है। अब मैं क्या करूँगी, ये मैंने स्पंज प्लकर में लिया है एंड then इसको कलर है इस स्पंज में मैं जेल पॉलिश ले रही हूँ, जो मैंने पैलेट में निकाली है वो जेल पॉलिश में ले रही हूँ एंड डेप डेप करके आपको नेल्स पे लगानी है। मैंने ओनली दो कोट कलर लगा, दो कलर कोट लगाए हैं, उसको क्योर किया है सिर्फ, और मैं स्पंज की हेल्प से डेप डेप करके उसको लगा रही हूँ। इस तरीके से डेप डेप करके आपको लगाना है। एक कोट में अगर आपकी आ जाता है शेडिंग जितनी आपको चाहिए तो आप उसको एक कोट करके क्योर कर लीजिए। एक कोट में नहीं आ रहा है दो कर लीजिए, तीन कर लीजिए, मतलब आपको कितना डार्क कितना लाइट चाहिए वो आपके ऊपर डिपेंड है। बट स्पंज से आपकी शेडिंग बहुत अच्छी होती है, लाइंस क्रिएट नहीं होती है स्पंज से। और ओम्ब्रे का मेन मीनिंग ही वो ये कि जब आप दो शेड क्रिएट कर रहे हो तो बीच में लाइन क्रिएट नहीं होनी चाहिए। अगर लाइन क्रिएट होगी तो बिल्कुल भी अच्छा इफेक्ट नहीं होना चाहिए। दोनों कलर में शेडिंग दिखनी चाहिए कि हाँ ये प्रॉपर शेडिंग है, लाइन क्रिएट होगी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से हम इसको कलर को शेडिंग करेंगे स्पंज से, हल्के हल्के हाथ से डेप डेप करना है आपको।
आप ऐसे स्पंज को प्लकर से लेके भी कर सकते हैं एंड डायरेक्ट हैंड से स्पंज लेके भी इस तरीके से कर सकते हैं। मैंने फर्स्ट कोट कर लिया है एंड देन इस, इसको क्योर कर रही हूँ। ठीक है, क्योर करने के बाद मेरे को और डार्क शेड चाहिए, जिसका मैं शेडिंग दे रही हूँ उसका मेरे को और डार्क शेड चाहिए। तो मैंने और स्पंज में जेल पॉलिश ली है एंड देन मैं दोबारा उसको डेप डेप करके शेडिंग कर रही हूँ। जब भी आप स्पंज से करेंगे तो कभी भी आपके लाइंस नहीं आएगी। तो मैंने डबल कोट भी कर लिया है एंड देन उसको क्योर कर लिया है। आप देख रहे होंगे कि बिल्कुल भी मतलब ऐसे लाइंस नहीं दिख रही है, सिर्फ शेडिंग दिख रहा है। और यही ओम्ब्रे बेस्ट होता है कि सिर्फ शेडिंग दिखनी चाहिए, लाइंस क्रिएट नहीं होनी चाहिए। अब हम टॉप कोट अप्लाई करेंगे। मैंने दोनों शेड देके स्पंज की हेल्प से शेडिंग करके दोनों को क्योर किया है एंड देन मैं अब टॉप कोट अप्लाई कर रही हूँ। टॉप कोट को भी हमें सिक्सटी सेकंड क्योर करना है। लास्ट में टॉप कोट से ही प्रॉपर फिनिशिंग आती है, तो टॉप कोट लगाना कंपलसरी है। एंड आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड वीडियो को फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। जिनको भी nailart में इंटरेस्ट है उनको आप ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। एंड आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। एंड अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जब भी मैं वीडियो डालूंगी तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। एंड टॉप कोट को क्योर करने के बाद हमने क्यूटिकल ऑयल अप्लाई किया है। एंड देख रहे हैं आप दोनों शेड में प्रॉपर शेडिंग दिख रही है, लाइंस क्रिएट नहीं होती हैं। ओम्ब्रे का मेन मीनिंग ही यही है कि आपके दोनों शेड मिक्स एंड मैच हो जाना चाहिए एंड ओनली शेडिंग दिखनी चाहिए इस तरीके से। I hope you like this video and thank you for watching. Thank you.